नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में subject code B A N S one eight three के चैप्टर नंबर थ्री की चर्चा करेंगे, जहां हमारे चैप्टर का नाम है मानव विज्ञान की दृष्टि से पर्यटन। चैप्टर को पढ़ने के बाद हमें यह पता चलेगा कि एक एथनोग्राफर किस प्रकार से पर्यटन को देखता है और वो कौन सी चीज़ें हैं जो वो पर्यटन में समावेश करना चाहता है ताकि पर्यटन और भी ज़्यादा प्रभावशाली हो सके। तो यदि आपने पिछले दो चैप्टर की वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले उन वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये पूरी पूरी किताब एक दूसरे के साथ कनेक्ट है। तो यदि आप एक भी चैप्टर मिस करते हैं तो अगले चैप्टर को समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है। बुक पचास नंबर की है तो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आप खींच सकते हैं इसमें। तो चलिए चैप्टर की शुरुआत करते हैं। हर चैप्टर की तरह इस चैप्टर का भी एक इंट्रोडक्शन दिया हुआ है और चैप्टर की शुरुआत यहाँ से होती है कि मानव विज्ञान के संदर्भ में पर्यटन की क्या व्याख्या दी गई है। तो देखिए, पर्यटन का मतलब आप सभी को पता है, पिछले दो चैप्टर में मैंने आपको बताया कि मनोरंजन के उद्देश्य से जब व्यक्ति यात्रा करता है तो पर्यटन कहलाती है। लेकिन सिर्फ पर्यटन इतना भर नहीं है, पर्यटन समाज के विभिन्न पहलुओं को प्रभावित करता है और मानव विज्ञान इन्हीं पहलुओं की क्या करता है, अध्ययन करता है, जांच करता है। तो कह रहा है आरंभ में जो पर्यटन है वो मानव विज्ञान ने पर्यटन स्थल के मूल निवासियों के जीवन और व्यवहार के तरीके पर अध्ययन केंद्रित किया। यानी कि शुरुआत में जो मानव विज्ञानी थे उन्होंने मूल निवासियों के, यानी कि जो व्यक्ति वहीं पर रहता है, जो मेज़बान है, उसके जीवन और व्यवहार के तरीके पर अध्ययन किया कि वो जीवन कैसे जीते हैं, उन लोगों का जीवन के प्रति क्या दृष्टिकोण है, वो किन किन संस्कृतियों को रखते हैं, वो किन चीज़ों पर विश्वास करते हैं, उनकी भाषा क्या है, बोली क्या है। शुरुआत में इन्हीं सब चीज़ों पर ध्यान दिया किसने, मानव विज्ञान ने। आगे चलकर समय बीता और नई नई खोज हुई और इसके बाद पर्यटन में और भी बहुत सारी चीज़ें शामिल हो गईं, जिसके परिणामतः मानव शास्त्रीय विज्ञान का विस्तार हो गया। पर्यटन में अध्ययन, पर्यटन का अध्ययन करने वाले जो मानव विज्ञानी थे इनके भी हित बड़े हो गए। यानी कि जो पहले केवल और केवल व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन करते थे, व्यक्ति की संस्कृति का अध्ययन करते थे, अब पता है वो किन किन चीज़ों का अध्ययन कर रहे हैं। अब वो देख रहे हैं कि पर्यटन का कारण क्या है, पर्यटन की वजह से व्यक्ति और समाज में क्या परिवर्तन आ रहा है, पर्यटक और मेजबान कैसे बातचीत करते हैं, वो क्या साझा करते हैं, पर्यटक और मेजबान के बीच में संपर्क का कारण क्या है और समाज में संस्कृति में क्या गतिशीलता आ रही है, क्या क्या नई पहचान आ रही है, आत्मचरित्र का निर्माण कैसे हो रहा है। तो जहां मानव विज्ञान पहले केवल और केवल व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन कर रहा था, अब मानव विज्ञान इन सभी पहलुओं को अपने आप में रख रहा है। ऐसे में मानव विज्ञान का अध्ययन करने के लिए मानव विज्ञान की विभिन्न शाखाओं का उदय हुआ और हर एक शाखा अपने आप में एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट के रूप में विस्थापित होती चली गई। जैसे कि ये ध्यान दिया जाने लगा कि कौन-कौन से सामाजिक संगठन पर्यटन से जुड़े हुए हैं। हिस्ट्री, सांस्कृतिक कार्य, सामाजिक सांस्कृतिक, ये सारी धीरे-धीरे करके शाखाएँ उत्पन्न होती गईं। फिर ये ध्यान दिया जाने लगा कि धरोहर स्थल कैसी हो, संग्रहालय कैसे हों, जहाँ पर्यटक जाना पसंद करते हैं। ऐसे में मानव विज्ञान में एक नई शाखा आई, पुरातत्व मानव विज्ञानियों की। जो पुरातत्व मानव विज्ञानी थे वो किसी स्थल के इतिहास का पता लगाते हैं, वो स्थल इतिहास में क्यों फेमस था इसके बारे में बताते जाते हैं। और जितनी भी हमारी धरोहर स्थल हैं, जितने भी हमारे म्यूजियम हैं, जितने भी हमारे संग्रहालय हैं, ये सब पुरातात्विक विज्ञानियों के अध्ययन का प्रमुख विषय बन जाता है। फिर आगे चलकर जो भाषा मानव विज्ञानी है, भाषाई मानव विज्ञानी जिसकी चर्चा हमने सेकंड चैप्टर में की भी थी, ये ये देखते हैं कि पर्यटकों की भाषा और मेजबानों की भाषा किस प्रकार से मेल खाती है और किस प्रकार से कम्युनिकेशन सिस्टम प्रभावित होता है। ये सब भाषाई मानव विज्ञानियों के अध्ययन का महत्वपूर्ण क्षेत्र है। ये भाषा और इशारों का आदान प्रदान का एक ऐसा तरीका है जिसमें बाहरी व्यक्ति और अंदरूनी व्यक्ति में एक दूसरे के लिए विश्वास पैदा करता है। दोनों कम्युनिकेशन सिस्टम के माध्यम से जुड़ते चले जाते हैं। भाई बाहर से कोई एक व्यक्ति अगर घूमने आ रहा है कहीं पर तो कोई ज़रूरी थोड़ी है वो उस जगह की भाषा को जानता होगा, लेकिन उस जगह का जो व्यक्ति है कोई ज़रूरी थोड़ी है वो उस जगह की भाषा जानता होगा जहाँ से वो बंदा आया है। लेकिन फिर भी दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होता है ना, दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग होती है ना, तभी तो पर्यटन को बढ़ावा मिल रहा है। तो देखिए पर्यटन अध्ययन का विषय इसलिए बनता जा रहा है क्योंकि आज ये इकोनॉमिक्स में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। आज किसी देश की अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से किस पर निर्भर हो चुकी है, पर्यटन पर। तो ऐसे में पर्यटन का अध्ययन करना ही बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। आगे एक और शाखा बताई गई है, भौतिक मानव विज्ञान शाखा। भौतिक मानव विज्ञान शाखा ये देखती है कि कोई जगह अगर फेमस है तो क्यों फेमस है, और अगर फेमस है तो उस जगह पर जो पर्यटक आ रहे हैं उनको और बेहतर सेवाएँ कैसे दी जा सकती हैं, इसके लिए वो योजनाएँ तैयार करती है। विभिन्न प्रकार के मानव शरीर के माप, भूमि, वायु, समुद्र और वाहनों में जो सीटों का निर्माण है, इस सब में सहायता करते हैं कि अगर भाई कोई जगह फेमस है तो वहाँ तक कनेक्टिविटी बढ़ाई जाए, वहाँ तक कम्युनिकेशन बढ़ाया जाए, वहाँ तक ट्रांसपोर्टेशन बढ़ाया जाए, वहाँ होटल, रिजॉर्ट इन सब की स्थापना की जाए, ताकि जब लंबी दूरी से कोई व्यक्ति आए तो आराम से आ सके और यहाँ पर आराम से आनंदमय जीवन बिता सके। उदाहरण के लिए थाईलैंड की बात करेंगे तो थाईलैंड एडल्ट टूरिज्म को बढ़ावा दिया जा रहा है थाईलैंड में, यानी कि यौन पर्यटन को बढ़ावा दिया जा रहा है, जहाँ शारीरिक मानव विज्ञानी यौन रोग जनित बीमारियों के विश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यहाँ पर उदाहरण दिया गया कि एड्स भी पर्यटकों को प्रभावित कर सकता है। तो मानव विज्ञान के संदर्भ में पर्यटन की व्याख्या कैसे की जा रही है? तो पर्यटन का मतलब है आमोद और प्रमोद के उद्देश्य से की गई यात्रा, जहाँ शुरुआत में मानव विज्ञान सिर्फ और सिर्फ व्यक्ति के जो वहाँ के मूल निवासी उनके व्यवहारों का अध्ययन करता था, लेकिन समय के साथ साथ मानव विज्ञानी जो हैं इसमें विभिन्न प्रकार के विषयों का इसमें समावेश किया गया और मानव विज्ञान की विभिन्न शाखाओं का उदय हुआ, और हर शाखा अपने आप में एक स्पेशल सब्जेक्ट चुनकर उसके ऊपर कार्य कर रही है ताकि पर्यटन को और भी ज़्यादा बेहतर बनाया जा सके, पर्यटन से जुड़ी समस्याओं को सुलझाया जा सके।
अब बात यह आती है मानव विज्ञान में पर्यटन के अध्ययन का इतिहास कहाँ से शुरू होता है। कुछ बात इसकी चैप्टर नंबर टू में करी थी हमने, लेकिन यहाँ पर और ज़्यादा विस्तार से बताया जाएगा। तो अगर चैप्टर टू की वीडियो नहीं देखी तो सबसे पहले उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, और अगर लेक्चर आपको समझ में आ रहा है तो लेक्चर को लाइक भी जरूर कीजिए। तो देखिए, जब हम मानव विज्ञान में पर्यटन के अध्ययन के इतिहास की बात करते हैं तो हमारे सामने एक नाम आता है वैलन स्मिथ का। वैलन स्मिथ की बात की जाए तो इन्होंने पर्यटन पर एक किताब लिखी है, hosts and guests. Hosts and guest. Host का मतलब जो बंदा मेजबानी कर रहा है, गेस्ट मतलब जो बाहर से आ रहा है। जैसे कि इंडिया के प्लेयर इंग्लैंड जा रहे हैं तो इंग्लैंड के प्लेयर क्या हैं? होस्ट हैं, और हम कौन हैं? गेस्ट हैं। तो ये किताब 1977 में पहली बार प्रकाशित हुई और इसका उद्देश्य ये था कि छात्रों को पर्यटन की दुनिया के बारे में चीज़ें सिखाई जाएं और दूसरे विश्व युद्ध के बाद जो विश्व में परिवर्तन हुआ है उसके बारे में भी बताया जाए। तो पर्यटन की दुनिया के बारे में उनकी विशेषज्ञता ने उन्हें 1950 और 60 के दशक में यूरोप तथा एशिया में दुनिया के विभिन्न हिस्सों की यात्राओं के लिए एक लोकप्रिय एकेडमिक मेंबर बनाया। किसको? वैलन स्मिथ को। तो मानव विज्ञान में पर्यटन के इतिहास की बात करते हैं तो हमारे सामने कौन सा नाम आएगा? वैलन स्मिथ। और उनकी किताब क्या होगी? होस्ट एंड गेस्ट, जिसमें क्या बात की जाएगी? उसमें ये बात की जाएगी कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद पूरी दुनिया में जो भी परिवर्तन आया है उस परिवर्तन को समझें और किस प्रकार से लोग आज वैश्वीकरण के दौर में एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में आवाजाही कर रहे हैं और तो उनसे कौन-कौन सी चीज़ें प्रभावित हो रही हैं, ये सब चीज़ें इस किताब में लिखी गई। आगे चलकर जब स्मिथ की किताब प्रकाशित हुई तो बड़े पैमाने पर सेमिनार आयोजित किए गए, जैसे कि अमेरिकन एंथ्रोपोलॉजिकल एसोसिएशन यानी कि ए ए ए ने एक समाचार पत्र में एक एडवर्टीजमेंट निकाला और उस एडवर्टीजमेंट में ये कहा कि जितने भी लोग पर्यटन के अध्ययन में रुचि रखते हैं, जितने भी लोग पर्यटन के अध्ययन में इंटरेस्ट रखते हैं, वो सभी लोग इस रिसर्च में भाग लेने आए, इस सेमिनार में भाग लेने आए और बहुत बड़े पैमाने पर लोग आए भी। तो अमेरिकन एंथ्रोपोलॉजिकल एसोसिएशन की 1974 में मैक्सिको सिटी में बैठक होती है और बड़े पैमाने पर यहाँ पर लोग आते हैं। 35 से भी अधिक प्रतिनिधि आते हैं जो अपने विचार देते हैं और अपने कंक्लूजन देते हैं। इसी प्रकार से थेरोन नुनेज ने एक लेख लिखा, tourism tradition and acculturation Mexican village में विकेंडिज्मो। देखिए जो नाम है ये आपको ऐसे ऐसे लिखने पड़ेंगे, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। ये लेख 1963 में प्रकाशित हुआ और मानवशास्त्र और पर्यटन में उनके योगदान के लिए इस सत्र में मरने के बाद उन्हें सम्मानित भी किया गया। अंत में इस चित्र का जो इस सेशन का मुख्य योगदान था वो उन सभी पुस्तकों की बात की गई जो कि टूरिज्म के विषय में लिखी गई हैं। 1975 में मैक्सिको के मेरिडा में सोसाइटी फॉर एप्लॉयड एंथ्रोपोलॉजी के साथ इसी तरीके का एक और सेशन आयोजित हुआ। जैसा सेशन अमेरिकन एंथ्रोपोलॉजिकल एसोसिएशन हुआ था, उसी प्रकार से मैक्सिको के मेरिडा में सोसाइटी फॉर एप्लॉयड एंथ्रोपोलॉजी का एक सेशन और हुआ। इसमें भी बहुत सारे लोग शामिल हुए।
1987 तक स्मिथ को ये लगने लगा जो उनकी पुरानी किताब है होस्ट एंड गेस्ट, अब इसमें कुछ बदलाव की ज़रूरत है, इसमें और भी पेपर लिखने जाने चाहिए और जो कुछ पेपर काम के नहीं उन्हें हटा देना चाहिए। तो ऐसे में इसका थर्ड एडिशन आया और थर्ड एडिशन में इसका नाम बदल दिया गया और इसका नाम रखा गया होस्ट एंड गेस्ट रिविजिटेड 2001। तो मानव विज्ञान और पर्यटन के क्षेत्र में जो चिंताएँ हैं, जो हितों को बदलने के लिए नई नई खोजें की गई और उन सबको किताबों के माध्यम से दर्शाया गया। तो मानव विज्ञान में हम पर्यटन के अध्ययन के इतिहास की बात करेंगे तो शुरुआत होगी 1970 के दशक में और लगातार इसके बाद फिर सेमिनार होंगी, बहुत सारे लेख, बहुत सारी मैगजीन आएंगी और बड़े पैमाने पर बहुत सारे लोग इसमें शामिल होते जाएंगे। 1970 और 80 के दशक में और भी बहुत सारे मानव विज्ञानी आए जिन्होंने पर्यटन के प्रति अपने आप को समर्पित कर दिया, जैसे कि Nelson Grabern, Denison Nash, Aurel P Sunar, Eric Cohen, ये बड़े बड़े नाम हैं जिन्होंने पर्यटन में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। वेलन स्मिथ की बात की जाए तो वेलन स्मिथ की तुलना में जो उनकी किताब है होस्ट एंड गेस्ट्स, इसके बाद के जो संस्करण आए हैं, इसके बाद के जो एडिशन आए हैं, इसमें पर्यटन के बारे में और भी बहुत विस्तार से चर्चा की गई। डीन मैक कैनल जैसे मानव विज्ञानियों ने अपनी थ्योरी का अलग से प्रचार किया। 1976 में पर्यटन पर मैक कैनल ने काम किया और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि पर्यटन में ना संकेत भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, प्रतीक भी एक महत्व, यानी कि सिंबल भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, यानी कि संकेत और सिंबल पर्यटन को एक क्षेत्र से जोड़ने वाले प्रमुख बिंदु हैं। डेनिसन नैश और नेल्सन गैब्रन ने पर्यटन इतिहास में योगदान दिया। तो ये नाम आपको ऐसे लिखने पड़ेंगे अगर आपको नंबर चाहिए तो। तो मानव विज्ञान में पर्यटन का अध्ययन का इतिहास आएगा तो आप कर देंगे। तो जैसे जैसे टूरिज्म में लोगों की लोकप्रियता बढ़ती गई, टूरिज्म का अध्ययन करने में लोगों की लोकप्रियता बढ़ती गई, वैसे वैसे नई नई रिसर्च होती गई, नई नई मैगजीन छपने लगी। जैसे एक मैगजीन का नाम है analysis of the tourism research. 1983 के अंक में पर्यटन पर मानव शास्त्रीय कार्यों के लिए इसमें लिखा गया। ट्वेंटी सेंचुरी में विकास एक महत्वपूर्ण मुद्दा था और इसके बारे में चर्चाएं भी की गईं। आगे चलकर जब नई सेंचुरी आई, इक्कीसवीं शताब्दी आई, तो एक नए मानव विज्ञानी थे एमेंडा स्ट्रोनेजा, जिन्होंने एक नई चर्चा करी इको टूरिज्म कि किस प्रकार से पर्यटन पर्यावरण को प्रभावित करता है। इसके साथ साथ राजनीति और सामाजिक परिस्थितियों को भी कैसे पर्यटन प्रभावित कर रहा है, आर्ट डेवलपमेंट के प्रभाव, विकास के प्रभाव किस प्रकार से हर क्षेत्र पर पड़ रहे हैं, ये बात ट्वेंटी सेंचुरी का प्रमुख मुद्दा बन गई। तो ये पर्यटन का इतिहास था। आगे बताया जाएगा पर्यटन और मानव जाति का वर्णन, यानी कि एथन, एक एथनोग्राफर, एक मानव विज्ञानी पर्यटन का प्रभाव मानव जाति पर किस प्रकार से करता है। तो जब हम मानव जाति के वर्णन की बात करते हैं तो मानव जाति का वर्णन मानव विज्ञान जांच का एक आंतरिक हिस्सा था, यानी कि मानव विज्ञान की एक ब्रांच थी, मानव विज्ञान की एक शाखा थी जिसमें हम मानव जाति का वर्णन कर रहे थे, मानव के व्यवहारों का अध्ययन कर रहे थे।
इसमें अपने आप को पहले एक विधि के रूप में, फिर एक उत्पाद के रूप में स्थापित करने की विश्वसनीयता पर जोर दिया गया और ऐसी जानकारी इकट्ठी करने के लिए बात की गई जिससे पर्यटन को और ज़्यादा बढ़ावा मिल सके और वास्तव में एक पर्यटक किन किन चीज़ों पर ध्यान देता है, एक पर्यटक कहीं पर जाने से पहले क्या क्या योजनाएँ बनाता है, इन सब चीज़ों का अध्ययन करने की बात इसमें की गई। जहाँ पर पहली चीज़ थी पर्यटक स्थल पर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर समस्या ये आती है कि एक एथनोग्राफर एक एथनोग्राफर की दृष्टि से देखे या एक पर्यटन की दृष्टि से देखे। जैसे कि अगर मैं एक घूमने जा रहा हूँ कहीं पर तो मैं पर्यटक हूँ, तो मैं ना उस चीज़ों को अलग तरीके से देखूंगा, लेकिन जो एक एथनोग्राफर जाएगा वो उस जगह पर रिसर्च करने जाएगा कि कहीं पर संबंध कैसे हैं, वहाँ की संस्कृतियाँ कैसी हैं, वहाँ की भाषा क्या है, वहाँ पर क्या कैसे चल रहा है। तो ऐसे में वो एक पर्यटक के नज़रिए से देखे या फिर अपने विषय के नज़रिए से देखे, ये बड़ी समस्या आ जाती है। ऐसे में कई बार एथनोग्राफर का दृष्टिकोण ना एक पर्यटक के दृष्टिकोण से मेल खाता है और कई बार एक पर्यटक भी जो चीज़ें लिख देता है वो एथनोग्राफर स्वीकार कर लेते हैं। अब बात आती है कि एथनोग्राफर के नज़रिए से पर्यटक स्थल कैसे होने चाहिए। तो एथनोग्राफर्स ये कहते हैं कि पर्यटक स्थल में ज़्यादातर जो पर्यटक स्थल है वो ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण रहे हैं, यानी कि पहले से ही टूरिस्ट को ये पता होता है कि ये जगह किस चीज़ के लिए फेमस है और वो अपने मन में एक आशा लेकर आता है, अपने मन में एक छवि गढ़ लेता है कि मैं वहाँ पर जाऊँगा तो मुझे ये चीज़ देखने को मिलेगी। यानी कि वो पहले से ही इमेजिन कर लेता है, जो चीज़ें वो पढ़ता है वो उसके मन में उसकी छाप पैदा हो जाती है और वास्तव में उसे देखना चाहता है, और होता भी ऐसा ही है। तो ऐसे में जो हमारे स्थल हैं, जिस जो लोग देखने आ रहे हैं उस स्थल को, तो उसमें ना बनावटी दुनिया ना हो, वो वैसा का वैसा ही हो, पुराने आदर्श वहाँ पर जीवित हों, ये सब चीज़ें जिम्मेदारी बनती हैं। उदाहरण के लिए जब भारत की बात की जाती है, भारत में जो लोग आते हैं, पश्चिमी लोग जो आते हैं, वो ये सोचते हैं कि भारत में हम क्या देखेंगे, भारत की संस्कृति देखेंगे, सपेरों को देखेंगे, जादूगरों की आकर्षक भूमि को देखेंगे, नागा सन्यासियों को देखेंगे, हाथियों को देखेंगे और सच्चे प्रेम के प्रतीक ताजमहल को देखेंगे। ये ऐसा वो सोच कर आ रहे हैं, लेकिन अगर इनमें से सारी चीज़ें हटाई दी जाएँ तो ये उसके साथ विश्वासघात होगा टूरिज्म के साथ, एक टूरिस्ट के साथ ये विश्वासघात है। तो एथनोग्राफर इस चीज़ पर भी ध्यान दे रहा है कि अगर कोई ऐतिहासिक स्थल है तो उसकी ऐतिहासिकता संदिग्ध ना हो, उसकी ऐतिहासिकता प्रमाणिक हो, लॉजिकल हो। तो मानव विज्ञान इसीलिए ही इन सब चीज़ों का अध्ययन करता है कि किसी स्थल की ऐतिहासिकता प्रभावित ना हो, अगर हो रही है तो टूरिस्ट को इसके बारे में पता हो। इसके साथ साथ एथनोग्राफर ये भी देखता है कि जो पर्यटक है वो किन चीज़ों से आकर्षित हो रहा है, जो हमारा मेहमान है वो किन चीज़ों से आकर्षित हो रहा है। क्योंकि अगर दूसरे स्थान पर कोई बंदा जा रहा है तो डेफिनेटली वो वहाँ से आकर्षित होकर जा रहा होगा, चाहे वो आर्थिक रूप से हो, चाहे वो कल्चरल रूप से हो।
तो ऐसे में पर्यटक की उपस्थिति एक नृवंश विज्ञानी के लिए दिलचस्प अध्ययन की अनुमति देती है कि अगर कोई पर्यटक है तो उसका दृष्टिकोण वहाँ पर क्या है, वो किन चीज़ों को देखना चाहता है, स्थानीय लोगों के बारे में वो कैसी सोच रखता है, वो किस प्रकार से आनंद को प्राप्त करना चाहेगा। इसलिए समझना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि एक नृवंश विज्ञानी इन चीज़ों से कैसे निपटे। वो वर्तमान, अतीत की कल्पना और वास्तविकता इन सब के बारे में उलझ गए हैं कि एक पर्यटक क्या क्या सोच सकता है, एक मेहमान को क्या क्या चीज़ें चाहिए। देखिए, कई बार हम ये सोचते हैं कि वो ब्रिटिश भारत में आया अगर घूमने, कोई अमेरिकन भारत में आया घूमने, या फिर किसी और देश का बंदा भारत में घूमने आया, तो हम इसे वही कल्चर दे जिससे वो आया, तो वो फिर यहाँ पर क्यों आएगा? वो तो यही सोचेगा कि मेरे देश जैसा ही है। तो हमें उसके सामने अपने कल्चर को ना दिखाना ही पड़ेगा। तो एक एथनोग्राफर और एक पर्यटक की तुलना में एक अत्यधिक विवादास्पद क्षेत्र है, जिसकी बात मैंने पहले ही कर दी कि एथनोग्राफर जिस नज़रिए से देखता हो सकता है उस नज़रिए से पर्यटक भी देखे। ऐसे में कुछ विद्वानों द्वारा ये बहस की जाती है कि एक पर्यटक की क्या भूमिका होती है और एक एथनोग्राफर की क्या भूमिका होती है, कि वो समाज में कल्चर के बारे में कैसे बता सकते हैं। दोनों के बीच में कई बार समानताएँ भी होती हैं। जैसे कि प्राचीन काल में बहुत सारे समुद्री यात्रियों ने समुद्र की यात्राएँ करी और विभिन्न क्षेत्रों की खोज करी। अब इन्होंने जब विभिन्न क्षेत्रों की खोज करी तो ये वापस अपने देश में आए, उन्होंने इन चीज़ों के बारे में बताया। जैसे कि हम सभी को पता है, कोलंबस ने अमेरिकी महाद्वीप की खोज की, वास्को डी गामा ने भारतीय की ओर जाने वाले समुद्री रास्ते की खोज की। तो ऐसे में जब इन्होंने आए तो वहाँ के स्वदेशी लोगों के बारे में बताया, तो वो चीज़ें लिखी गई, तो अन्य लोगों में भी ये उत्सुकता पैदा हुई कि वहाँ पर जाएँ, उन चीज़ों को देखें। तीसरी जो चीज़ है जिसका अध्ययन एथनोग्राफर करते हैं वो है मूल निवासी, यानी कि मेजबान। यानी कि सबसे पहले किस चीज़ का अध्ययन करा? जगह का। फिर किसका अध्ययन करा? टूरिस्ट का। अब किसका अध्ययन करेंगे? जो व्यक्ति वहीं पर रहता है, मूल निवासी, यानी कि मेजबान, जो होस्ट करेगा व्यक्ति को। तो मेजबान की बात की जाए तो मेजबान कई बार मेहमानों की नकल करता है, लेकिन ये कुछ ही समय के लिए करता है। इसे हम सांस्कृतिक बहाव कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? सांस्कृतिक बहाव। देखिए, जब दो बंदों की संस्कृति एक साथ मिलेगी तो डेफिनेटली एक बंदे की संस्कृति का दूसरे बंदे की संस्कृति पर प्रभाव होगा। ऐसे में मेजबान ये चाहता है कि मेहमान को किसी प्रकार की तकलीफ ना हो, इसलिए मेजबान मेहमान की भाषा को सीखता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो अपनी भाषा भूल जाता है। वो मेहमान के सामने मेहमान की भाषा का प्रयोग करेगा, मेहमान के कल्चर का प्रयोग करेगा और मेहमान के चले जाने के बाद वास्तव में अपने रंग में लौट आएगा। इसी को हम कहेंगे सांस्कृतिक बहाव। तो मेजबान मेहमानों के तरीकों की नकल करता है। समय की अवधि के साथ साथ मेजबान समुदाय की संस्कृति और सामाजिक संरचना प्रभावित हो जाती है। इसे ही हम सांस्कृतिक बहाव कहते हैं। मैथिसन और वॉल ने 1992 में इस चीज़ को बताया भी है कि जब मेजबान अपने मेहमानों के सामने आने पर अपने व्यवहार को बदल देते हैं और पर्यटक चले जाते हैं तो फिर से सामान्य हो जाते हैं, इसे हम सांस्कृतिक बहाव कह सकते हैं। तो ये मैंने हाईलाइट करा है, आपके पास अगर किताब है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप इसे स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। कई बार जो सांस्कृतिक परिवर्तन होता है ये पीढ़ी दर पीढ़ी हो जाता है।
मेज़बान अपने कार्यों को आने वाली पीढ़ियों के लिए सौंप देता है, क्योंकि ज्ञान का मतलब क्या है? ज्ञान का मतलब है एक पीढ़ी द्वारा जितना भी अर्जित की गई चीज़ है वो अपने आने वाली पीढ़ियों को बता दे। उदाहरण के लिए भारत में जितने भी हिल स्टेशन हैं, ये अंग्रेजों के पसंदीदा पर्यटन स्थल थे और ये ब्रिटिश संस्कृति का हिस्सा थे और आज भी कायम हैं। एथनोग्राफर एक बंदा था नैश, जिसने इस बात की चर्चा भी की है कि जब मेजबान पर्यटन स्थल बन जाते हैं तो वो अनुकूलन करते हैं। होटल, रिजॉर्ट और मनोरंजन केंद्रों के निर्माण के साथ मेजबान उन सभी जरूरतों को पूरा करता है जो मेहमानों को घर जैसा महसूस करा सके, ताकि मेहमान जब आए तो उस क्षेत्र को महसूस कर सके, उसके डेली रूटीन से अलग हो, वो उसे वास्तव में मनोरंजन प्रदान कर सके। तो टूरिस्ट और मेज़बान यानी कि मेहमान और मेज़बान के बीच में जो संपर्क है, कई बार इसकी हम गलत व्याख्याएं कर देते हैं, तो वो व्याख्याएं गलत ना हो इसके बारे में विभिन्न विचारकों ने अपने अपने योगदान दिए हैं। तो अब तक चैप्टर से इतनी ही बात बनी है क्या कि मानव विज्ञान में पर्यटन के अध्ययन का इतिहास क्या है, मानव विज्ञान में पर्यटन की विभिन्न पर्यटन के अध्ययन की विभिन्न शाखाओं का वर्णन कीजिए, और पर्यटन और मानव जाति का क्या संबंध है, यानी कि पर्यटन और एथनोग्राफी का क्या संबंध है, और एक एथनोग्राफर किस नज़रिए से देखता है। आगे चैप्टर में जो बात बचती है वो तीर्थ यात्रा की बचती है कि पर्यटन में तीर्थ यात्रा का क्या रोल होता है। लेकिन इससे अगला जो पैराग्राफ है तीर्थ यात्रा के बारे में मैंने सेकंड चैप्टर में बता रखा है, आप वहाँ पर ये वीडियो देख सकते हैं, वीडियो को लेंथी करने की कोई जरूरत नहीं है। सेकंड चैप्टर में तीर्थ यात्रा के ऊपर पूरी बात की गई है, वही का वही यहाँ पर लिखा हुआ है, कुछ भी अलग नहीं है। चैप्टर में जो अगली बात नई है वो ये है कि प्रामाणिकता क्या होती है और आज सैद्धांतिक चिंतन में प्रामाणिकता किस प्रकार से एक मुद्दा बनकर उभर चुकी है। तो देखिए देखिए मैंने पैराग्राफ छोड़ा नहीं है, कहीं आप कमेंट करके कहने लग जाइए। तीर्थ यात्रा की बात सेकंड चैप्टर में हो चुकी है, तो ऑलरेडी आप उस वीडियो को जरूर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। तो देखो प्रामाणिकता क्या है। मैं किसी जगह पर घूमने जा रहा हूँ तो मैंने पहले से ही सोच रखा है ये जगह इस चीज़ के लिए फेमस है, मैंने उसके बारे में साइट पर गया, उसकी इमेज देखी, सब कुछ देखा, अब मैं वहाँ पर गया वो चीज़ नहीं है, तो मतलब क्या है, दावे झूठे हैं। तो ऐसे में जो चीज़ जिस चीज़ के लिए फेमस है वो चीज़ें वहाँ पर होनी चाहिए। तो प्रामाणिकता की जांच बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज पर्यटन में जो प्रामाणिकता है ये बहुत बुरी तरीके से पर्यटन को प्रभावित कर रही है, इसलिए सारे मानव विज्ञानी जो हैं वो इसके अध्ययन में रुचि लगा रहे हैं और लगातार चिंता भी व्यक्त कर रहे हैं। ऐसे में तीन सिद्धांत आते हैं इसके लिए, एक वस्तुवाद का सिद्धांत आता है, एक रचनावाद का सिद्धांत आता है और एक उत्तर आधुनिकतावाद का सिद्धांत आता है। तो क्वेश्चन ये बनता है कि पर्यटन में प्रामाणिकता का क्या महत्व है, इसके विभिन्न सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो प्रामाणिकता मतलब क्या होता है? ट्रुथ, सच्चाई, कि किसी जगह के मूल वास्तविकता के बारे में हमें पता हो, उसकी सच्चाई के बारे में पता हो।
तो पर्यटन में सच्चाई का मतलब यह है कि पर्यटक जो चीज़ देखना चाहता है उसे वो चीज़ दिखे। लेकिन कई बार ना इसके बीच में भी विवाद है। कई बार हो सकता है ना कि पर्यटक ये चीज़ सोचकर आ रहा हो कि जो मैंने पढ़ा है वो गलत है, क्या पता उस जगह पर वो चीज़ें हो ही ना। जैसे हम जादुई कहानियाँ पढ़ रहे हैं, हम बहुत सारी चीज़ें ऐसे सुन रहे हैं, जैसे हमसे कोई कहे दूध का भी झरना होता है क्या, फिर हम उस जगह को देखने जाएँगे और ये सोचेंगे ये चीज़ नहीं होगी। तो बस ये सारी समस्याएँ हैं। तो कई बार पर्यटक प्रामाणिकता को देखने जाएगा, सच्चाई को देखने जाएगा कि हाँ उसने जो पढ़ा है वो सच है या नहीं है। और कई बार ये सोचता है वो कि हाँ वो सच नहीं है, तो वो अपने जो दावे को झूठा साबित कर दे। तो पर्यटक अतीत को वर्तमान में देखने की कल्पना करता है। यह आदि मानव विदेशी जनजाति और ऐतिहासिक ठहराव की छवियों से भरा हुआ है। इस तरह के क्षेत्रों को हकीकत ने भले ही तब्दील कर दिया हो, लेकिन प्रामाणिकता आज भी बनी हुई है, आज भी कल्पना की जाती है, आज भी पर्यटकों द्वारा देखा जाता है और पर्यटन व्यवसाय को फलने फूलने के लिए ऐसी प्रामाणिक वास्तविकताओं का निर्माण भी किया जाता है कि ये विदेशी जनजातियों का क्षेत्र है, ये आदिम जनजातियों का क्षेत्र है, ये ऐसा क्षेत्र है, इसका इतिहास ऐसा है। ये सारी चीज़ें पर्यटन को प्रभावित करती हैं। अब इसका वस्तुवादी सिद्धांत क्या है, जो हम तीन सिद्धांतों की बात करते हैं, वस्तुवादी, रचनावादी और उत्तराधुनिकतावादी। तो वस्तुवाद सिद्धांत हमें यह बताता है कि प्रामाणिकता जो है ना, यानी कि जो सच्चाई है, ये दिमाग की नज़र से मुक्त है। ये तो आंतरिक रूप से हमारे मन में मौजूद होती है और जब हम किसी स्थान का दौरा कर लेते हैं तो ये सारी चीज़ें हमसे हट जाती हैं। ऐसे में दो विद्वान थे अमेरिका के, एक का नाम था बर्स्टीन और दूसरा का नाम था मैककैनल। इन्होंने 1970 में एक सिद्धांत दिया, वस्तुवादी सिद्धांत, जिसमें इन्होंने कहा कि पर्यटक हमेशा अमानवीय वस्तु की तलाश करता है, यानी कि ऐसी चीज़ों की तलाश करता है जो उसने देखी ना हो, जिस पर वो विश्वास ना कर सके। तो मेजबान कई बार क्या करता है, किसी स्थान पर एक ऐसी घटना को दिखाता है जो कुछ ही समय के लिए होती है, जो कि पर्यटक को मनोरंजन के उद्देश्य से होती है। हालाँकि मैककैनल ने असहमत होते हुए अपनी बात रखी इस चीज़ से और ये कहा कि प्रामाणिकता की तलाश में परग्रही आधुनिक पर्यटक इसलिए प्राचीनता और प्रकृति की तलाश करता है जो अभी तक आधुनिकता से अछूता है। यानी कि इस लाइन का मतलब ये है कि कई बार पर्यटक इसलिए यात्रा करता है, इसलिए देखता है, वो देखता है कि आज मॉडर्निटी इतनी ज़्यादा हो गई है, विश्व इतना ज़्यादा आधुनिक हो गया है, फिर भी कुछ लोग क्या ऐसे हैं जो आज भी प्राचीन परंपराओं में जी रहे हैं। अगर जी रहे हैं तो उन लोगों का जीवन कैसा है, जो कि उन्होंने इतिहास से पढ़ा है और इस चीज़ को जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। तो पर्यटक वास्तव में वो देखना चाहते हैं जो आज की दुनिया के हिसाब से नहीं है, या तो दुनिया से बहुत चीज़ें अच्छी आगे हैं या फिर बहुत चीज़ें पीछे हैं। ऐसा मैककैनल ने अपनी बात कही है। दूसरा सिद्धांत है रचनावादी सिद्धांत। ये सिद्धांत पता क्या है, ये सिद्धांत यहीं से निकला है वस्तुवादी सिद्धांत से, क्योंकि चीज़ें ना परिवर्तनशील होती हैं। इसके बारे में जो बताया है वो समाजशास्त्री एरिक कोहेन ने बताया है। कोहेन ने कहा है क्या कि कोई भी चीज़ जो है वो समय के साथ क्या होती है, प्रभावित होती है, उसमें बदलाव होता है, और ये बदलाव ही जो है, ये परिवर्तन ही जो है, ये रचनावादी है, ये रचनावाद है। क्योंकि जब दो संस्कृतियाँ आपस में मिलती हैं, दो लोग आपस में मिलते हैं, तो कुछ ना कुछ कल्चरल इफेक्ट आता ही है।
आगे उत्तर आधुनिक सिद्धांत की बात की गई है और ये सिद्धांत वांग द्वारा सिद्ध किया गया है। उन्होंने बताया है कि जो अस्तित्ववादी प्रामाणिकता है, जिसे हम गतिविधि आधारित प्रामाणिकता के रूप में भी जानते हैं, ये सिद्धांत दोनों से भिन्न है। कौन से से? रचनावाद से भी और वस्तुवाद से भी। ये यात्रा के उद्देश्य से संबंधित नहीं है, बल्कि ये तो अनुभव के उद्देश्य से संबंधित है कि अनुभव पर्यटक को कैसे प्रभावित करता है। वैंग लिखते हैं कि अस्तित्व की प्रामाणिकता एक संभावित अस्तित्व की स्थिति को संदर्भित करती है। पर्यटक गतिविधियों द्वारा सक्रिय किया जाना, इसके अलावा पर्यटन में प्रमाणिक अनुभव पर्यटन की सीमित प्रक्रिया के भीतर होने वाले सक्रिय अस्तित्व की स्थिति को प्राप्त करता है। तो अगर अस्तित्व का प्रामाणिकता से कोई लेना देना नहीं है, ऐसा वांग कह रहा है। जबकि एंगलर का कहना है कि वस्तुवादी को ज़्यादातर एक सिद्धांत के रूप में त्याग दिया गया है। तो 1950 के दशक में प्रामाणिकता चर्चा का एक विषय बन गई है। इस पर लगातार वाद विवाद भी हैं कि लोग यात्रा करना चाहते हैं तो क्यों करना चाहते हैं, पर्यटन में घटनाओं को प्रदर्शित करने की क्या क्षमताएं हैं, घटनाएं सच हैं या नहीं हैं, इनकी प्रामाणिकता की बात होती रहती है। तो मेरे हिसाब से अगर इस चैप्टर से क्वेश्चन भी आएगा ना तो यही आएगा कि प्रामाणिकता क्या है और इसके सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। चैप्टर यहीं फिनिश होता है। आगे चैप्टर का एक निष्कर्ष दिया हुआ है। आशा है आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा और इसमें से कोई प्रश्न बनेंगे तो आप इन प्रश्नों का उत्तर देने में क्या है, सक्षम हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में।